नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करेंगे Equality Day के बारे में, इसकी History देखेंगे, इसके Significance देखेंगे, इससे रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं सारों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment, ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट और currentaffairs की बाकी वीडियोज़ को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, हर साल 14 अप्रैल को Equality Day मनाया जाता है। ये दिन सेलिब्रेट करता है बर्थ एनिवर्सरी हमारे भारतीय संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के architect doctor BR Ambedkar की। तो डॉक्टर BR Ambedkar की जो बर्थ एनिवर्सरी होती है उसको सेलिब्रेट किया जाता है, उसे कमेमोरेट किया जाता है जो आर्किटेक्ट हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के 14 अप्रैल को, इसलिए यहाँ पे Equality Day मनाया जाता है। अब क्योंकि इस दिन BR Ambedkar जी की बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया जाता है, मार्क किया जाता है, इसीलिए इस दिन को ambedkarjayanti भी बोलते हैं और bheemjayanti भी बोलते हैं। देखिए, डॉक्टर BR Ambedkar जी से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट GK questions को मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जरूर देखिएगा, आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हमारी केंद्र सरकार Ambedkar जी के नाम पे एक Ambedkar Circuit भी बना रही है, जहां पर Ambedkar जी से जुड़ी जितनी भी जगहें हैं, प्लेसेस हैं, उनको उस सर्किट के साथ जोड़ा जाएगा। तो उसको मैंने अलग वीडियो में कवर किया है, जरूर देखिएगा, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और हमारे भारतीय संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट GK फैक्ट्स को मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है। भारतीय संविधान से रिलेटेड बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको किसी किताब में नहीं मिलेंगी, लेकिन आपको उस वीडियो में ज़रूर मिलेंगी। तो देखिएगा, तीनों वीडियोस के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो दोबारा अपने टॉपिक पर आते हैं कि Equality Day हर साल 14 अप्रैल को मनाया जाता है। इस दिन डॉक्टर BR Ambedkar जो कि भारतीय संविधान के आर्किटेक्ट माने जाते हैं, उनकी बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया जाता है, इसीलिए इसको ambedkarjayanti और bheemjayanti भी बोलते हैं। तमिलनाडु में ambedkarjayanti को, bheemjayanti को या फिर Equality Day को एक अलग नाम भी दिया जाता है, that is SamathuvaNaal, ये आपने ध्यान में रखना है। अब इसको क्यों मनाया जाता है? बाबा साहब के जो एफर्ट थे हमारे भारतीय समाज में धर्म के नाम पे और जात के नाम पे जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको ख़त्म करने के लिए, उसके खिलाफ जो इतना बड़ा डॉक्टर BR Ambedkar ने संघर्ष किया उसको ऑनर करने के लिए, उनके कंट्रीब्यूशन की रिस्पेक्ट करने के लिए हम हर साल Equality Day मनाते हैं, जिसको ambedkarjayanti भी बोलते हैं, bheemjayanti भी बोलते हैं, तमिलनाडु में इसको SamathuvaNaal भी बोलते हैं। हमारे भारतीय समाज में, इंडियन सोसाइटी में बदलाव लाने के लिए, चेंज लाने के लिए doctor BR Ambedkar uniform civil code के भी पक्षधर थे। UCC uniform civil code आजकल काफ़ी खबरों में है, इसको मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है, ज़रूर देखिएगा। काफ़ी अच्छे से मैंने एनिमेशन के माध्यम से आपको वहाँ पर समझाया है कि Uniform Civil Code क्या है, हमारे directive principle of state policies में कहाँ पे Uniform Civil Code का जिक्र आता है, इसके क्या प्रोज हैं, इसके क्या कोज हैं, ज़रूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा।
अब देखिए, BR Ambedkar ने अपनी पूरी ज़िंदगी धर्म के नाम पे, जेंडर के नाम पे और कास्ट के नाम पे जो डिस्क्रिमिनेशन होती थी उसको ख़त्म करने के लिए और सारे लोगों में समानता, इक्वालिटी लाने के लिए संघर्ष किया। और ये पूरा का पूरा संघर्ष जो है इसका हमें पता अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी चलता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड जो सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वहाँ पे आपको समझ में आएगा कि किस प्रकार से इक्वालिटी की तरफ हमारे भारत का जो संविधान है वो लेके जाता है। और इसका सबसे क्लासिक एग्जाम्पल तो फंडामेंटल राइट्स ही हैं। अब देखिए, डॉक्टर BR Ambedkar ने लंदन में तीनों के तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज में भी पार्ट लिया था। डॉक्टर अंबेडकर सेपरेट इलेक्टोरेट चाहते थे अनटचेबल्स के लिए, जैसे कि मुस्लिम्स को दिया गया था, मगर गांधी जी सेपरेट इलेक्टोरेट के खिलाफ थे, क्योंकि गांधी जी का मानना था कि सेपरेट इलेक्टोरेट से हमारे भारत की जो यूनिटी है वो वीक पड़ेगी। तो इसलिए गांधी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच में मुलाकात होती है और 1932 में पूना पैक्ट गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच में साइन होता है। और उसके बाद फिर बात आती है रिजर्वेशन की। अब देखिए, महात्मा गांधी हमारे एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। महात्मा गांधी से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट gk क्वेश्चंस को मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है, जरूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। महात्मा गांधी उपनाम से काफ़ी लोगों को जाना जाता है, जैसे सीमांत का गांधी, पहाड़ी गांधी, फ्रंटियर गांधी। तो इन सारे लोगों को जिनको गांधी उपनाम से जाना जाता है उन सारों को भी मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है, जरूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके साथ साथ महात्मा गांधी और भी कई नामों से जाने जाते हैं। महात्मा गांधी को कई निकनेम मिले थे, जैसे कि नंगा बाबा, मिक्की माउस। तो महात्मा गांधी को किस व्यक्ति ने कौन सा निकनेम दिया, इसको भी मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है। सारी की सारी वीडियोस के लिंक्स आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, एक बार जरूर देखिएगा। अब देखिए, डॉक्टर अंबेडकर का काफ़ी सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है समाज में इक्वालिटी लाने के लिए, हमारे समाज को इक्वालिटी की तरफ ले जाने के लिए। और इन्होंने इक्वालिटी के लिए अपना काफ़ी सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन तब दिया जब भारतीय संविधान की जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उनका इनको चेयरमैन बनाया गया। उस समय जब ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन बने, जिसके बाद संविधान बनाया गया, तो संविधान जब बनाया गया वहाँ पर भी फंडामेंटल राइट्स डाले गए, फंडामेंटल ड्यूटीज़ डाली गई, डीपीएसपीज डाली गई और ऐसे बहुत से प्रावधान हैं जो बताते हैं कि हमारे समाज जो है वो इक्वालिटी की तरफ जाए, अगर वो संविधान को मानता है या संविधान जो है वो अच्छे से ग्राउंड जीरो में लागू होता है। तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो मदद करता है भारत को सेकुलर बनाने की, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बनाने की, जहाँ पे हर सिटीज़न को फंडामेंटल राइट्स हैं और फंडामेंटल राइट्स में जो इक्वालिटी है वो गारंटी की गई है। शाहजी द्वितीय ये महाराजा थे कोल्हापुर के, इन्होंने अंबेडकर की मदद करी थी मूक नायक नाम के न्यूज़पेपर को बनाने के लिए 1920 में। मूक नायक का मतलब होता है leader of the silent. Doctor Ambedkar ने बहिष्कृत हितकारिणी सभा बनाई, जिसको इंग्लिश में association for the welfare of outcast बोलते हैं। ये 1923 में बनी थी। ईयर याद रखिएगा, सीधा सवाल पूछा जा सकता है। और ये भी पूछा जा सकता है कि बहिष्कृत हितकारिणी सभा किसने बनाई, तो डॉक्टर अंबेडकर ने बनाई। 1927 आते आते डॉक्टर अंबेडकर ने ऑर्गेनाइज कैंपेन स्टार्ट करी दलित राइट्स के लिए। तो इन्हीं सारे कंट्रीब्यूशंस की वजह से इनके जो बर्थ एनिवर्सरी है उसको हम Equality Day, ambedkarjayanti और bheemjayanti के नाम से मनाते हैं। ये था इस लेक्चर का एनालिसिस। जितने भी वीडियोस के बारे में मैंने आपको बताया उन सारे वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
जरूर देखिएगा, आपके एग्जामिनेशन के लिए सारी इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment, technology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट और currentaffairs की बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। gk currentaffairs और gk टिक्स के ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।